मेरे YouTube channel astro Naresh पर आपका स्वागत है। मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का शुक्रिया जिन्होंने पेज को Subscribe किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और comment बॉक्स में हमें अपनी राय भी भेज रहे हैं। आज बात करेंगे तुला राशि के जातकों की, क्योंकि तुला राशि के जातक बहुत ज़्यादा comment करते हैं कि उनका अच्छा समय नहीं आता। हमने एक वीडियो भी बनाई थी पहले कि तुला राशि के अच्छे दिन कब आएंगे, लेकिन आज इस कुंडली में समझाने की कोशिश करेंगे कि तुला राशि के जातकों के साथ ऐसी क्या आ, समस्या है जिस कारण उनके अच्छे ग्रह भी उनको अच्छा फल नहीं दे पाते। तो सामान्य तौर पर जब आप किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं तो वो आपकी लगन कुंडली देखता है, जो हमने एक साइड पे लगाई हुई है। ये तुला राशि की कुंडली है और तुला राशि एक ऐसी जाती है राशि है, या तुला लगन एक ऐसा लगन है कह लीजिए, जिसमें सारे उच्च के ग्रह नीच का प्रभाव देना शुरू कर देते हैं। मान लीजिए आप पंडित जी के पास गए, उन्होंने आपको बताया कि आपकी तो गुरु की दशा शुरू हो गई है और गुरु आपका उच्च पड़े हुए हैं, दसवें भाव में पड़े हुए हैं, लेकिन ये अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहे। उसका कारण ये है, ये जो बगल में आप लगी हुई कुंडली देख रहे हैं इसके साथ, ये है काल पुरुष की कुंडली। इसको ये मेष राशि की ही होती है, इसलिए मेष राशि लिखा है यहाँ पर। ये काल पुरुष की कुंडली होती है। जब भी किसी भी कुंडली की कैलकुलेशन की जाती है तो उसमें लगन भाव को देखने देखने के साथ साथ काल पुरुष को जरूर ध्यान में रखा जाता है। अच्छे एस्ट्रोलॉजर इसको जरूर ध्यान में रखते हैं कि काल पुरुष की कुंडली के लिहाज से जो इस समय महादशा चल रही है वहां पर काल पुरुष की कुंडली में उसकी लॉर्डशिप क्या बनती है। तो ये जब कैलकुलेशन नहीं की जाती तो कैलकुलेशन गड़बड़ा जाती है। आप बताते हैं कैसे। मान लीजिए गुरु यहां पर आपकी कुंडली में उच्च के पड़े हैं, दशम भाव में पड़े हैं, लेकिन यहां पर काल पुरुष की कुंडली में वो गुरु नीच का प्रभाव देना शुरू कर देंगे। इस कारण आपको गुरु के अच्छे फल नहीं मिल पाते। कभी कभी तुला राशि तुला लगन के जातकों के साथ ये समस्या आती है। अब बात करेंगे शनि। शनि यहाँ पर उच्च के भी होते हैं, योगाकारक भी होते हैं, क्योंकि शनि की मूल त्रिकोण राशि पांचवें भाव में पड़ी हुई है और एक राशि जो है केंद्र में पड़ी है मकर राशि, ये यहाँ पर योगाकारी हो जाते हैं। लेकिन यदि शनि लगन में है तो यहाँ पर शनि नीच हो जाते हैं काल पुरुष की कुंडली में, तो इस कारण भी अच्छे फल नहीं मिल पाते शनि के। तो ये दूसरी कैलकुलेशन है। अब मान लीजिए आपकी कुंडली में सूर्य उच्च के पड़े हुए हैं और सूर्य आपकी कुंडली में ग्यारहवें भाव के स्वामी है, तो ग्यारहवां भाव तो आय का भाव होता है, यहां से तो एलिवेशन देखी जाती है, तरक्की देखी जाती है। पंडित जी बता रहे हैं कि सूर्य की दशा आ गई है, सात साल आपके बहुत अच्छे गुजरेंगे और आपको खूब तरक्की मिलेगी। लेकिन पता लगता है कि सूर्य में सूर्य आ गया, सूर्य में आगे आ, किसी दूसरे ग्रह का भी अंतर आ गया, लेकिन अपनी गाड़ी नहीं चल रही। उसका कारण यह है कि सूर्य यहाँ पर पंचम के स्वामी हो जाते हैं और यहाँ पर सूर्य सप्तम भाव में आकर नीच हो जाते हैं। यहाँ पर सूर्य उच्च के होंगे, यहाँ पर सूर्य नीच हो जाते हैं। तो हालांकि केंद्र में ही रहेंगे लेकिन वो नीच के रहेंगे। पंचम का स्वामी होना बुरा नहीं है क्योंकि वो त्रिकोण है, लेकिन आपकी कुंडली में वो पंचम के नहीं है, आपकी कुंडली में वो ग्यारहवें भाव के ही स्वामी रहेंगे। इस कारण भी कैलकुलेशन गड़बड़ आ जाती है। अब आगे बात करेंगे मंगल की।
मंगल यहाँ पर उच्च के हो जाते हैं चौथे भाव में। चौथे भाव में मंगल उच्च के हैं और आपकी कुंडली में मंगल जो है वो एक तो धन स्थान के स्वामी है, एक सप्तम भाव के स्वामी है। तो धन स्थान के स्वामी की दशा में यदि धन नहीं आ रहा है तो मंगल की दशा है, लेकिन मंगल यहाँ पर कालपुरुष की कुंडली में नीच हो जाते हैं, इसीलिए दिक्कत आती है। ये जो है वो दशा सही तरीके से कैलकुलेट नहीं हो पाती, कालपुरुष की कुंडली को कंसिडर नहीं किया जाता, इस कारण समस्या आती है। अब बुध की बात करेंगे। बुध आपकी कुंडली में उच्च के पड़े हुए हैं, तुला लगन के जातकों के लिए बुध उच्च के पड़े हुए हैं, लेकिन बारहवें भाव में है। बारहवें भाव में बुध का जाना वैसे ही अच्छा नहीं होता, लेकिन यदि कालपुरुष को देखेंगे तो बारहवें भाव में कालपुरुष की जो है, कालपुरुष की कुंडली में बारहवें भाव में बुध की नीच राशि आ जाती है, वहां पर बुध नीच हो जाते हैं, इसलिए भी आपको उसके अच्छे फल नहीं मिल पाते। बुध यहाँ पर भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो भाग्य स्थान की स्वामी की दशा में कई बार व्यक्ति बीमार पड़ जाता है। <clears throat> बुध वैसे भी जब आते हैं अंतर्दशा में या महादशा में तो बीमारी लेकर आते हैं, क्योंकि कालपुरुष की कुंडली में बुध तीसरे और छठे भाव के स्वामी हो जाते हैं। छठे से रोग ऋण शत्रु देखा जाता है और तीसरे से भी, तीसरा भी भाव जो है वो अच्छा भाव नहीं अच्छा भाव नहीं समझा जाता। तीन छः ग्यारह अच्छे भाव नहीं है, ये अशुभ भाव होते हैं। और यदि हम इसको देखते हैं दूसरी तरफ चंद्रमा के इसको नजरिए से देखते हैं तो चंद्रमा यहाँ पर आपकी कुंडली में उच्च के हो जाएंगे, लेकिन कालपुरुष की कुंडली में यहाँ पर चंद्रमा की नीच राशि पड़ी हुई है, वृश्चिक राशि, तो वहां पर नीच के भी प्रभाव करना शुरू कर देंगे साथ साथ ही। इसके अलावा शुक्र हैं, शुक्र आपको लगेगा कि आपकी कुंडली में उच्च के हैं, छठे भाव में पड़े हैं, शुक्र लग्जरी के कारक हैं, आपको खूब जो है वो लग्जरी मिलनी चाहिए, कंफर्ट मिलना चाहिए, आपको कार गाड़ी बंगला मकान मिलना चाहिए। एस्ट्रोलॉजर बता रहे हैं कि आपको शुक्र की दशा में बहुत अच्छा फल मिलेगा क्योंकि शुक्र लग्नेश भी हैं, लेकिन शुक्र यहाँ पर कालपुरुष की कुंडली में छठे भाव में नीच हो जाते हैं, वहां पर वो अपना पूरा काम पूरा फल जो है वो नहीं कर पाते। तो होता क्या है, जब प्लेनेट नीच हो जाता है या उसकी कंसंट्रेशन नीच हो जाती है, और ये तुला लगन में ही होता है, किसी लगन में नहीं होता, तो जब ये कंसिडरेशन नहीं की जाती तो उसके कारक तत्वों की हानि हो जाती है किसी भी ग्रह के। जैसे गुरु हैं, गुरु ज्ञान के कारक हैं, गुरु संतान के कारक हैं, गुरु धन के कारक हैं, गुरु आपकी एलिवेशन के कारक हैं, तरक्की के कारक हैं, वहां पर आपको गुरु के प्रॉपर फल नहीं मिल पाते क्योंकि कालपुरुष की कुंडली में गुरु नीच का प्रभाव दे रहे होते हैं। यहां पर वो रिफ्लेक्ट होता है लेकिन समझ नहीं आता, या दशा तो गुरु की चल रही है लेकिन ये मेरे को धन क्यों नहीं आ रहा, मेरे को संतान का आ, समस्या क्यों आ रही है। तो ये सारा कुछ इसी कालपुरुष की कुंडली के कारण होता है, जहां पर सारे ग्रह जो है वो तुला राशि के, तुला लगन के हिसाब से नीच का प्रभाव दे रहे होते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि तुला लगन के जातकों के लिए ये वीडियो समझने में आसानी होगी और उनको पता लगेगा कि उनकी जो राशि है या उनका जो लगन है वहां पर उनके लिए समस्या क्यों आती है, क्यों उनके अच्छे ग्रह जो हैं वो प्रॉपर फल नहीं कर पाते, उनके कारक तत्वों की हानि क्यों हो जाती है। ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे share जरूर करिए, पेज को Subscribe जरूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।